Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhat Khabar डॉट कॉम। मैं हूं सूरज। दुनिया भर में 11,000 से ज्यादा लोगों की जान लेने वाली महामारी कोरोना का अंत करीब आ गया है। इस विषाणु को खत्म करने वाली सबसे असरदार वैक्सीन जल्द बन जाएगा। आइए आपको बताते हैं कि कोविड 19 से लड़ने वाले कंपाउंड्स की पहचान कहां हुई और ये कैसे काम करेगा। दरअसल अमेरिका की Oak Ridge National Laboratory ने इस पर बड़ा रिसर्च किया है। कोविड 19 ने दुनिया के 170 से ज़्यादा देशों को अपनी चपेट में ले लिया है। पूरी दुनिया में लगभग लॉकडाउन की स्थिति पैदा हो गई है। अब तक इस गंभीर बीमारी का सटीक इलाज वैज्ञानिक नहीं खोज पाए हैं। दुनिया के सबसे बेहतरीन लैब्स में वैज्ञानिक इससे लड़ने के उपाय तलाश रहे हैं। इसी बीच एक कंप्यूटर ने उन केमिकल्स की पहचान कर ली है जो कोरोना वायरस को फैलने से रोक सकते हैं। इसकी पहचान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस दुनिया के सबसे तेज Supercomputer IBM summit ने की है। इन केमिकल्स की पहचान के बाद जानलेवा कोरोना की वैक्सीन तैयार करने का रास्ता खुल सकता है। सीएनएन की एक रिपोर्ट के अनुसार इस रिसर्च के दौरान Supercomputer SUMMIT ने हजारों टेस्ट किए। इनमें से 77 ऐसे कंपाउंड्स की पहचान की गई जो कोरोना के वायरस को फैलने से रोकने में कारगर हैं। इनसे वैक्सीन बनाने में मदद मिल सकती है। 8000 से अधिक कंपाउंड टेस्ट कर उन कंपाउंड्स की पहचान हुई है जो इस वायरस से जुड़कर इसे इंसानी कोशिकाओं से जुड़ने से रोक सकते हैं। कोरोना के सबसे असरदार वैक्सीन का रास्ता साफ होता नजर आ रहा है। यह एक्सपेरिमेंट अमेरिका के Oak Ridge National Laboratory ने किया है। अब शोधकर्ताओं की टीम समिट पर दोबारा इन 77 कंपाउंड्स की जांच करेगी और कोरोना के खात्मे का सबसे अच्छा मॉडल तैयार करेगी। बताते चलें कि Supercomputer SUMMIT को वैश्विक स्तर की समस्याओं को सुलझाने के लिए ही तैयार किया गया है। अमेरिका के ऊर्जा विभाग ने साल 2014 में समिट पर काम शुरू किया था। यह Supercomputer 200 पेटाफ्लॉप की कैलकुलेशन करने में सक्षम है। यह सबसे तेज लैपटॉप से 10 लाख गुना ज्यादा शक्तिशाली है। आपको बता दें कि चीन के वुहान से फैलने वाला कोरोना वायरस का संक्रमण आज दुनिया के लगभग हर कोने में पहुंच चुका है, जो गंभीर चिंता का सबब है। दुनिया भर में अब तक दो लाख छिहत्तर हजार सात सौ से ज्यादा लोग कोरोना वायरस के संक्रमण का शिकार हो चुके हैं और 11,420 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं भारत में इस वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या अब तक 275 है, जबकि 4 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। भारत के लिए ये समय बेहद संवेदनशील है। दो सप्ताह तक हमने कोरोना को कंट्रोल में रखा है। तीसरे और चौथे सप्ताह में सबसे ज्यादा एहतियात बरतने की जरूरत है, क्योंकि दुनिया के सभी देशों में देखा गया कि इसी समय कोरोना के विषाणु तेजी से फैलते हैं। अगर भारत ने इस समय कोरोना को फैलने से रोक लिया तो कोविड 19 पर यह बहुत बड़ी जीत मानी जाएगी। यदि भारत को कोरोना से जीतता हुआ देखना चाहते हैं तो सावधान रहें, सतर्क रहें और कोरोना का कोई भी लक्षण दिखे तो सीधे डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जाकर इस पर कमेंट करें और Prabhat Khabar डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।
Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही, रफ्तार नहीं।